अगर आप जानना चाहते हैं IT field versus core field का मेन चीज़ जो है सैलरी, उसके बाद आपका क्या प्रॉब्लम्स आता है। बेसिकली मैंने 10 साल से एक दोस्त है जो Mechanical फील्ड में जॉब कर रहा है, उससे बात किया। मैंने जो IT field में काम कर रहा है 10 साल से, उससे बात किया। दोनों ही एवरेज किस्म के स्टूडेंट हैं और दोनों का जो फ्यूचर ग्राफ भी तक हुआ है, मैं आपको बताऊंगा, आप शॉक हो जाओगे। मैं खुद शॉक में आ गया यार। मैं सोच, मैं एक्सपेक्ट थोड़ा अलग कर रहा था, लेकिन कुछ अलग ही लेवल का काम चल रहा है यार। ये वीडियो इसलिए अभी बना रहा हूँ because IT field में बहुत ले ऑफ्स हो रहे हैं। Top tech giants, Microsoft, Google, Twitter, Facebook, ये सारे ले ऑफ्स कर चुके हैं अब तक, हज़ारों बंदों को निकाल चुके हैं। इवन एक स्टोरी आया था, माइक्रोसॉफ्ट निकाली एक बंदे को जो 21 साल से काम कर रहा था उसके कंपनी में। इसका मतलब क्या है भाई? इसका मतलब है कहीं ना कहीं आपके दिमाग में होगा क्या हमने गलती तो करनी, कर नहीं लिया ना IT field में आके। तो इस वीडियो में डिटेल्स में हम डिस्कस करेंगे। सो गाइस, मेरा नाम Ujjwal Kumar Sen है। अगर आप इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं, congratulation, you have found the most authentic news और बोल सकते हैं information provider YouTube channel in the engineering field. अगर आपको जॉब करेक्ट वे में चाहिए, आपको लाइफ में एंजॉय करना है, आपको लाइफ में पैसे कमाना है, I will provide you the whole details because it's been 15 years मैं इस मार्केट को प्रॉपरली एनालिसिस कर रहा हूँ और लोगों को गाइड भी कर रहा हूँ। उसका रिजल्ट भी मेरे पास है, जो मेरे गाइडेंस को फॉलो कर रहे हैं, जिनको मैं जानता हूँ पर्सनली या फिर, अ, मेरे स्टूडेंट को ऐसा जानता हूँ, उनका क्या हिसाब चल रहा है। <clears throat> तो पहले बात करते हैं IT field का। जो IT field में मेरा दोस्त जॉब कर रहा है वो मेरे कॉलेज में था, वो भी वो IT company में है, बैंगलोर में काम कर रहा है, वो एक सर्विस बेस्ड कंपनी में काम कर रहा है बिकॉज हर कोई को प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में जॉब नहीं लगता है, राइट। हर कोई को प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में जॉब नहीं लगता है। वो कुछ ही परसेंट, पाँच दस परसेंट, पाँच परसेंट होते हैं, बाकी सारे अपने ऑलमोस्ट एंटायर लाइफ जो होता है ना वो सर्विस बेस्ड, मतलब बड़े सर्विस बेस्ड कंपनीज में काम करते हैं, like Infosys, TCS, Tech Mahindra, उसके बाद आपका विप्रो, ऐसे कंपनीज में काम करते हैं, एचसीएल। और आपने देखा, मतलब आपको पता भी होगा, मैक्सिमम जो मास रिक्रूटमेंट यही कंपनीज करती हैं जो सर्विसेज कंपनीज होती हैं। जो प्राइवेट, जो आपका प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज होते हैं उनमें इतना मास रिक्रूटमेंट नहीं होता है, वो इक्के दुक्के दो तीन चार पाँच दस ले आते हैं। लेकिन जो सर्विस कंपनी होते हैं हज़ार पाँच सौ दो सौ ऐसे लेके ले आते हैं और बेंच स्टैंड में भी रखते हैं, मतलब जॉब नहीं करवाते हैं, पैसे देते हैं उनको, फिर जब ऐसे प्रोजेक्ट आता है उनको उठा लेते हैं, ऐसे चलता रहता है बेसिकली काम। ये आपको शायद पता भी होगा। तो वो सर्विस कंपनी में काम कर रहा है। जो मेरा कोर फील्ड का दोस्त है वो Mechanical का है। अब Mechanical बोलो, सिविल बोलो, Electrical बोलो, इनका हिसाब किताब लगभग सेम है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। Mechanical Electrical का लगभग सेम है, फैक्ट्रीज में काम होता है और जो साइट में जाते हैं और साइट में Mechanical ही काम होता है और इसका Electrical काम होता है। Electrical काम थोड़ा सा और है डिस्ट्रीब्यूशन में और प्लस आपका बोल सकते हो मेंटेनेंस में बाहर जाना पड़ता है। लेकिन Mechanical का मोस्ट ऑफ टाइम डिस्ट्रीब्यूशन तो उनका क्या है, उसमें Mechanical में काम करते हैं। मैंने उससे बहुत कुछ डेटा लिया दोनों फील्ड से, लेकिन आईटी फील्ड का मेरे पास मेरे को पता पहले से, Mechanical का जो उसने बताया डेटा वो मेरे को हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मतलब इतना एक्यूरेट नहीं पता था। तो ये मैंने बात किया लगभग एक दो घंटा उससे जानने के लिए। सो, पहले बात करते हैं पहला वर्क फर्स्ट जो आपका प्रॉब्लम होता है कि सर वर्किंग कंडीशन क्या है, Work Pressure कितना होता है। तो डिपेंड करता है Work Pressure आप कौन से पोजीशन में हैं। अगर हम लें मेरा जो आईटी, आईटी फील्ड में है वो फ़िलहाल क्या है आपका, वो फ़िलहाल असिस्टेंट मैनेजर है। मेरा जो फ्रेंड है Mechanical में है वो डेप्यूटी मैनेजर है। तो हर ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर अलग होता है, लेकिन पहले असिस्टेंट मैनेजर बनता है, फिर डेप्यूटी बनता है, फिर मैनेजर बनता है। समझ रहे हो क्या बोल रहा हूँ मैं? इस तरह काम बनता है। और हर एक ऑर्गेनाइजेशन में Mechanical में बैंड होता है, बैंड के अकॉर्डिंग पैसे होते हैं, कौन से बैंड में है वो डिपेंड करता है आपका कितना एक्सपीरियंस है, कौन से फील्ड में काम कर रहे हैं, कितना आपके पास नॉलेज है, बहुत सारा फैक्टर उसमें आया है। और आपका सीएससी में भी बैंड मतलब आईटी फील्ड में भी बैंड होता है। डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज का अलग स्ट्रक्चर होता है बैंड का। कोई मानता है ए सबसे बड़ा बैंड है, कहीं देखता हूँ मैं जे के सबसे बड़ा बैंड है उनका, तो भाई वो फिक्स नहीं है कुछ भी, लेकिन बैंड वाला कंसेप्ट अप्लाई होता है दोनों इंडस्ट्री में, ठीक है। अब दोनों अगर मान लो असिस्टेंट मैनेजर हैं तो अगर Work Pressure की बात करोगे तो आईटी फील्ड में थोड़ा ज़्यादा है as compare to mechanical field में। दोनों का वर्किंग कंडीशन कैसा होता है मैं आपको बताता हूँ सुबह से शाम तक। Mechanical में जो काम करता है बोलता है मुश्किल से मैं आता हूँ कंपनी में, दस मिनट का हमारा क्या होता है सेशन होता है, आज का क्या प्लान है, कितना प्रोडक्शन करना है, कितना कॉस्ट रिडक्शन करना है, कितने कैसे क्वालिटी मेंटेन, मतलब सारा प्लान आज का हम देखते हैं, दस मिनट का होता है ख़त्म। लेकिन आईटी में क्या होता है, बहुत ज़्यादा मीटिंग्स होते हैं, उनका टारगेट को अचीव करना थोड़ा सा क्या होता है डिफिकल्ट होता है, बिकॉज वो बहुत कम टाइम में बहुत अच्छा प्रोजेक्ट देने की कोशिश करते हैं, बड़े बड़े प्रोजेक्ट। तो प्रेशर अगर बात करोगे दोनों फील्ड में तो आईटी फील्ड में थोड़ा ज़्यादा है। अब बात करते हैं वर्किंग एनवायरनमेंट का क्या होता है। देखो आईटी फील्ड में कहीं जाना नहीं पड़ता है भाई, अपने कमरे में बैठो इसी फील्ड में और ऐसे बैठो। लेकिन Mechanical में क्या होता है, टीन शेड होता है, ऐसे नहीं बहुत गर्मी है, लेकिन वहाँ पर काम करना पड़ता है। अब मान लो दो तरह बहुत सारे पोस्टें होते हैं, राइट। तो Mechanical में क्या फ़ायदा अभी हुआ है, अभी नहीं काफ़ी टाइम से हुआ है हालांकि, अभी आपको हाथ से मशीनें घुमा के चलाने की जरूरत नहीं पड़ता है, सब कुछ ऑटोमेशन में है। आपको बस रॉ मटेरियल या फिर सेमी फिनिश प्रोडक्ट रखना है मशीन में, वो क्या हो जाएगा कंप्लीट प्रोडक्ट में बन जाएगा, निकालना है रख लेना है, फिर वो आगे निकल जाएगा। मतलब आपका काम जो है आपको करना पड़ेगा। हालांकि ये प्रोडक्शन डिपार्टमेंट की बात करता हूँ।
आईटी में भी बहुत से डिपार्टमेंट है, Mechanical, Electrical, Civil में भी बहुत से डिपार्टमेंट है। अगर बात करूँ आईटी में तो क्या होता है आपका भाई, आपका सपोर्ट वाला बंदा है, आर्किटेक्ट बंदा है, डेवलपर है, टेस्टर है, उसके बाद सेल्स में भी रहते हैं। और सिमिलरली आपका अगर Mechanical Core फील्ड की बात करेंगे, प्रोडक्शन है, क्वालिटी है, परचेजिंग डिपार्टमेंट है, सपोर्ट डिपार्टमेंट है, आर एन डी है, समझ रहे हो, मेंटेनेंस है, ये सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं। तो आपका काम सिर्फ एक में काम, एक डिपार्टमेंट में, एक पर्टिकुलर फील्ड में काम करते हैं। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, मान लो कोई डिप्लोमा होल्डर है, एक बीटेक वाला है, वो क्या करता है, बीटेक वाला इन जनरल जीईटी के पोस्ट में आता है, Mechanical में ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग में जाता है, ट्रेनिंग दिया जाता है, सुपरवाइजर बन जाता है डायरेक्टली। लेकिन इन जनरल, लेकिन बहुत सारे बीटेक वाले जॉब नहीं मिलता है, इसलिए क्या करते हैं, मशीन भी ऑपरेट करते हैं, मतलब प्रोडक्ट को डालते हैं, मशीन बना दिया, उसको निकाल के रखना, बस एक काम होता है उनका। तो वर्क प्रेशर की बात करोगे आईटी फील्ड ज़्यादा है as compare to core field in general, vary करता है ऑर्गेनाइजेशन टू ऑर्गेनाइजेशन, समझ गए। दो दूसरा फिर चीज़ क्या है, लर्निंग, अपग्रेडेशन। देखो भाई Mechanical में इतना कुछ खास सर्टिफिकेशन नहीं है। हाँ, क्वालिटी में कुछ सर्टिफिकेशन आते हैं आपका, क्वालिटी का, टीक्यूएम का, आ, आ, उसके बाद आपका पोकायोका का, या फिर एक सिक्स सिग्मा आता है उसका, ऐसे कुछ सर्टिफिकेशन आता है वो, लेकिन इन जनरल होता है आपका, बोल सकते हो management related, quality related. Production का ऐसे कुछ खास सर्टिफिकेशन देखा नहीं, डिज़ाइन का सर्टिफिकेशन आता है लेकिन उसका कुछ इतना खास मैटर नहीं करता है, भाई आता है डिज़ाइन करके दिखा दो भाई जॉब ले लो। लेकिन आईटी फील्ड में बहुत ज़्यादा सर्टिफिकेशन होता है, पहला। दूसरा इसका मैटर करता है कुछ हद तक, काफ़ी हद तक। उसके बाद दूसरा क्या होता है आपका आईटी फील्ड में आपका अपग्रेडेशन, हर दो साल में नया लैंग्वेज आया था भाई सीखो उसको। लेकिन ये मत सोचना कि कंप्लीटली नया होता है, नहीं। अगर आपका फंडामेंटल क्लियर है तो सीखना बहुत बड़ी बात नहीं है। Just like example you can say that, थोड़ा सा बहुत आसान नहीं है, मतलब मान लो आपका विंडो अपडेट कर दिया, आपका एंड्रॉयड अपडेट हो गया, तो थोड़ा डिफरेंस आता है वैसे ही, लेकिन थोड़ा ज़्यादा उसमें रहता है, कम नहीं रहता है, समझ रहे हो। अब एआई को मैं सी प्रोग्रामिंग से कंपेयर नहीं कर सकता हूँ, एआई अलग फील्ड है, लेकिन भाई उसी से ही निकला है ना सब कुछ, सी से ही सब कुछ निकला है, ठीक है। कहानी समझ पा रहे हो क्या बोल रहा हूँ मैं? दो चीज़ आपको बता दिया, तीस मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको हर चीज़ कंपेयर कर पाओ। तीसरा चीज़, जो Mechanical के कंपनीज होते हैं इन जनरल थोड़े से दूर होते हैं आपका सिटी से, but IT companies in general in city में हो सकते हैं, थोड़े से बाहर भी हो सकते हैं, बट जो बड़े कंपनीज हैं ऑलमोस्ट इन सिटी में रहते हैं, बिकॉज उनमें धुआं निकलता नहीं है, उनमें कोई सी ओ टू इमिशन इमिशन नहीं होता है। बट हाँ, उनकी जो बिल्डिंग होती है उनके बाहर बहुत गर्मी छोड़ता है बिकॉज ऑफ एसी, और आईटी कंपनी में एसी एसी ही लगे हैं, लेकिन बट आपका Mechanical में इतना एसी वेसी का कोई पंगा नहीं है भाई, समझ रहे हो।
अच्छा, ये हो गया आपका तीसरा चीज़ बताया मैंने, आई थिंक सो दूसरा तीसरा चीज़ बता चुका हूँ। नाउ सबसे इंपॉर्टेंट आप बोलते हो सर बाकी सब छोड़ो, सैलरी बताओ। भाई सैलरी में कहाँ डिफरेंसेस आते हैं, because it it make sense, salary बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो देखो मैंने दोनों दोस्त से बात करा, दोनों के पास टेन ईयर्स एक्सपीरियंस है। मैं Mechanical का और अच्छे से बताऊंगा, कुछ और चीज़ें हैं, डिपार्टमेंट्स कौन सा बेस्ट है फिलहाल, ये चीज़ें बताऊंगा, वीडियो बनाऊंगा मैं आगे जाके, लेकिन सारा वीडियो यहाँ पर डाल नहीं सकते, फिर खिचड़ी पक जाएगा। मैं आपको सैलरी बताऊंगा अच्छे से, आप समझ पाएंगे। IT वाला का जो सैलरी, स्टार्टिंग सैलरी फिलहाल चल रहा है कितना, 1.8 से लेके, मैं बात कर रहा हूँ ऑफ कैंपस जो खुद से जॉब लेते हैं या फिर टीयर थ्री कॉलेज में पढ़ते हैं। आप यहाँ पर कंपेयर मत करना, ट्रिपल IT Hyderabad में पढ़ता है, आईआईटी बॉम्बे में पढ़ता है या फिर टॉप कॉलेज में पढ़ रहा है, उसको कंपेयर मत करना, उसका अलग हिसाब किताब है। उसका हिसाब जानना चाहता हूँ मैं बता देता हूँ, जो टॉप कॉलेजेस इंडिया में है उनका आईटी फील्ड में एवरेज में सैलरी होता है बीस लाख, लेकिन क्या सबके होते हैं? नहीं, ओनली फ्यू परसेंट, दो चार परसेंट मैक्सिमम। बाकी क्या कर रहे हैं भाई, मैं बात कर रहा हूँ नाइन्टी फाइव परसेंट बंदों का, वो उनका सैलरी क्या चल रहा है। मैं नहीं बात करूंगा पाँच परसेंट का, वो मुझे पता है, मैं बता भी सकता हूँ, उससे आपको इंस्पिरेशन मिलेगा। लेकिन जाओगे वहाँ पर क्या है, ओ भैया ये तो का तो क्या होता है भाई। जैसे फॉर एग्जांपल आपका एक्टिंग इंडस्ट्री, सारे तो ना पैसे कमाते हैं यार, या कुछ ही लोग पैसे कमाते हैं, बाकी सारे अपना दाल रोटी का जुगाड़ कर रहे हैं। इवन गवर्नमेंट जॉब में भी सारे तो ना ऊपर के पैसे कमा रहे हैं, जो पैसे कमा रहे हैं वो भी गलत बात है, लेकिन बाकी सारे भाई बहुत मेहनत कर रहे हैं, नहीं तो नहीं चलता काम। एक बार सोचना सारे फ्री फ्री में घूम रहे ना, खैर बहुत से फ्री में घूमते हैं मानता हूँ मैं, बट बहुत चेंजेस आए हैं और आगे आएंगे भी। तो मैं टॉपिक पर था उस पर आता हूँ। तो आईटी फील्ड में स्टार्टिंग सैलरी एवरेज में जो आपका इन जनरल बच्चों को 95% बच्चों को 90% बच्चों को मिलता है, वो क्या आपका वन पॉइंट एट से लेके फोर लैक्स का मिलता है, फोर पॉइंट एट का, फाइव लैक्स, वन पॉइंट एट से फाइव लैक्स का, लेकिन वो फाइव ज़्यादा बता दिया, मैक्सिमम टू पॉइंट फोर में आए थे एवरेज में। इन हैंड आते थे क्या होता है, बहुत कुछ कर जाता भैया। अगर फोर, आपका फोर पॉइंट चालीस हज़ार मान लो आपका सी टी सी है, इन हैंड कितना आएगा, छब्बीस सत्ताईस हज़ार के आसपास, तेरह हज़ार गायब। Mechanical में भी करता है बट इतना ज़्यादा नहीं करता है, बिकॉज कंपनी को इतना कॉस्ट नहीं पड़ता है पर एम्प्लॉय पर जो उनको आ, मतलब जिनको जो जॉब कर रहे हैं, बिकॉज वहाँ पर वो एसी नहीं लगता, यहाँ पर इतना अगड़म पगड़म खाने पीने का इतना सुविधा नहीं होता है और उसमें इतना खर्चा लगता नहीं कंपनी को जितना लगता है आईटी कंपनी में। इसका मतलब ये नहीं खर्चा नहीं, मतलब सारे खाने पीने का सुविधा नहीं होता, होता है भाई, होता है, लेकिन हर कंपनी में नहीं होता है। आईटी में क्या होता है, इन जनरल खर्चा थोड़ा ज़्यादा होता है एवरेज में देखोगे तो, ठीक, Mechanical में रहता है बट उतना नहीं रहता है, बिकॉज मैंने सरकारी में भी काम मतलब गया हूँ ट्रेनिंग के लिए, मैं बहुत अच्छी कंपनी में, garden reach ship builders engineers limited, Indian navy का पार्ट बोल सकते हो। उसके बाद प्राइवेट में भी गया हूँ, मैं देखा हूँ उनका क्या कैंटीन का हालत क्या है, बट बड़े कंपनी में भी गया हूँ, लाइक सीमेंट्स में गया हूँ मैं, उनका कैंटीन का हालत बहुत ज़बरदस्त है, राइट। और मैं फेसबुक में भी गया हूँ, उनका कैंटीन का हालत और ज़बरदस्त है, मज़ा आ जाएगा। सो जाके देखा हूँ मैं खुद। और ये मैं सीमेंट्स में गुड़गांव में गया था, फेसबुक गुड़गांव गया था, उनके देखा हूँ मैं हिसाब किताब क्या है, उनके इवेंट्स में लाइक गूगल के इवेंट्स इवेंट्स में गया हूँ, तो वहाँ पर भी देखता हूँ मैं क्या हिसाब किताब है।
तो अगर बात करें हम सैलरी का, तो स्टार्टिंग सैलरी आईटी का बता चुका हूँ। Mechanical का स्टार्टिंग सैलरी भाई देखो, जीईटी में जाओगे तो आपका सैलरी वही बारह, पंद्रह, सोलह, सत्रह ऐसा, मतलब क्या आपका एक लाख वन पॉइंट फाइव लाख से लेके आपका थ्री, ये देखा मैक्सिमम जो ऑफ कैंपस जा रहे हैं, ये सीटीसी है कट कुट के हाथ में, लेकिन इतना नहीं करता है। जैसे आपका तीस हज़ार मान लो सीटीसी है तो Mechanical में तीस हज़ार में आपको पच्चीस तक आ जाएगा। आईटी में क्या हो जाएगा, वो कम के होगा, बाईस इक्कीस ऐसे आए, कंपनी कंपनी वेरी करता है। अगर मैं और एक इन्फॉर्मेशन देता हूँ, जो सीटीसी और इन हैंड सैलरी का डिफरेंसेस सबसे अच्छा कम होता है, मतलब मान लो आ, सबसे कम सबसे कम कटता है कहाँ पर, कौन से कंपनी में, आईटी में, टीसीएस में। Mechanical में इतना नहीं कटता है भाई। Mechanical का अगर बात करूँगा फिलहाल बेस्ट कंपनी टू वर्क फिलहाल कोई टाटा है। और रीज़न क्या है, मेरे फ्रेंड ने बताया, मेरे को पता, लेकिन उसका जो आर एन डी डिपार्टमेंट ऑटोमोबाइल का खास करके बहुत स्ट्रांग हो गया है after acquiring big companies like Jaguar, Range Rover, right, ऐसे कंपनीज को उन्होंने क्या कर लिया, एक्वायर कर लिया। उसकी वजह से क्या हुआ, उसका आर एन डी डिपार्टमेंट बहुत तगड़ी हो गई। इसलिए टाटा के जो गाड़ियाँ हैं बहुत मजबूत और अच्छे आ रहे हैं। पहले इतनी अच्छी गाड़ियाँ नहीं आती थी, इंजन में प्रॉब्लम रहता था, लेकिन अब भाई लेवल पे खेल रहे हैं बंदे वो। सैलरी समझ में आ गया आपको कितना होता है। तो मतलब क्या सैलरी का डिफरेंसेस है, आईटी में ज़्यादा सैलरी है, सीएस और Mechanical, Electrical, Civil में कम सैलरी है, ठीक है। अब बात करते हैं गाइस दस साल बाद का कंडीशन क्या है, और नंबर वन मिस्टेक दोनों बंदों का बताऊंगा आपको, और उसमें बहुत कुछ सीखने को है। आपको उस चीज़ को रिपीट नहीं करना है, अगर रिपीट करोगे तो इनका जो हालत हुआ है आपका वही होगा। तो पहले बात करते हैं Mechanical में जो काम कर रहा है उसका सैलरी कितना है। उसका सैलरी लगभग है भाई, उसने बताया मेरे सात के आसपास पैकेज है, मतलब पचपन हज़ार के आसपास है। दस साल एक्सपीरियंस है, डिप्लोमा भी किया, बीटेक भी किया, और कोई छोटी कंपनी में काम नहीं कर रहा है, ठीक ठाक कंपनी में काम कर रहा है, वो भी होम अप्लायंसेस फील्ड में। लाइक उसके कंपनी फिलहाल समझ गए होंगे, अगर शोरूम में जाओगे उसे कंपनी के प्रोडक्ट मिल जाएंगे, एसी बनाती है, फ्रीज बनाती है, रेफ्री आपका वॉशिंग मशीन बनाती है, राइट, ये प्रोडक्ट्स वो बना रहे हैं, समझ गए आप। पाँच छः कंपनी देखोगे ना शोरूम में जाके उसका कंपनी है, तो उसमें कितना सैलरी है भाई, सात। जॉब कहाँ कर रहा है, नॉर्थ इंडिया में, सात लाख उसका पैकेज है। जो मेरे और एक दोस्त है जो आईटी में काम कर रहा है, एक सर्विस बेस्ड कंपनी में काम कर रहा है, बड़ी कंपनी है, आप पांच कंपनी का नाम बोलो उसका कंपनी का नाम आता है। उसका पैकेज कितना है, लगभग ग्यारह लाख का है। डिफरेंस कितना है भाई, फाइव लाख का डिफरेंस है यार, पैंतालीस हज़ार लगभग है डिफरेंस हर महीने का।
तो मतलब क्या है, इससे मुझे समझ में आ गया, आपको भी समझ में आ गया, आईटी फील्ड में ज़्यादा पैसा है as compare to core field. ठीक है, मैंने बोला दोस्त को जो कोर फील्ड है, तेरे को बुरा नहीं लगता यार वो इतना पैसे कमा रहे हैं? तो बोलता है तू भी तो कमा रहा है पैसा। मैंने भाई मैं कहाँ कमा रहा हूँ, तो वो चलो अलग बात है। तो उसने बोला कि भाई देख मेरे को मज़ा आता है, सेटिस्फेक्शन मेरे को मिलता है अपने काम का, इसलिए काम कर। तो मैं आपको बताऊंगा, अगर आप कोर में सेटिस्फाइड हो तो भैया पंगा मत लेना आईटी में जाने के। लेकिन आपको कोई अगर पसंद ही नहीं है फील्ड, फिलहाल पसंद नहीं करे हो तो आईटी में जा सकते हो, अच्छे पैसे। अब बात करते हैं दोनों बंदे का मिस्टेक क्या है, बिकॉज 10 साल आईटी फील्ड में अगर आप एक्सपीरियंस लेते हो, बढ़िया अगर तरीके से चलते हो, तो 10 साल में आप अगर 2 लाख से भी स्टार्ट करते हो ना, आप 20 लाख पहुंच सकते हो, बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी फेस नहीं करना पड़ेगा। अगर Mechanical की बात करूंगा तो अगर सेम कंडीशन हो सकता है, थोड़ा सा अगर टॉप पे चले गए तो 20 लाख आ जाएगा, लेकिन टॉप पे आईटी में जाओगे 10 साल में तो 50 लाख आ सकता है, 40 लाख आ सकता है, 35-40 लाख आराम से आ सकता है। अगर आराम से नहीं बोलूँगा, थोड़ा सा है बट आ सकता है। जैसे टॉप पे Mechanical में 20 लाख आ सकता है, उस पर टॉप पे 40-50 लाख आ सकता है। लेकिन एवरेज की बात करेंगे, ये बंदा वो मिस्टेक नहीं करता जो मिस्टेक इसने ही बोला, मेरे को ही पता था, दोनों तरफ से बोले तो ये भी कम से कम 12-13 हो जाता आराम से, 12 से 15 के बीच में पहुंच जाता, ये 20 पहुंच जाता, आईटी वाला Mechanical वाला 12-15 पहुंच जाता। क्या मिस्टेक है भैया? एक कंपनी में बहुत ज़्यादा टाइम तक टिके रहना। अगर बहुत टाइम तक एक कंपनी में काम कर रहे हो तो कंपनी में समझता है ये निकम्मा ऐसा हुआ, इसको कहीं मिल नहीं रहा है, ऐसा कंपनी वाला सोचता नहीं सोचता है, लेकिन मार्केट ऐसा ही है, हर कंपनी नहीं सोचता है। तो आपको क्या पैटर्न फॉलो करना चाहिए, कितने साल में चेंज करना चाहिए? देखो भाई, चेंज करने का कोई रूल नहीं है। मेरे एक दोस्त है, उसने भैया 2 साल में 5 कंपनी चेंज करी, Mechanical का फ्रेंड है, फिलहाल वो मैनेजर बन चुका है एक बहुत बड़े ऑयल कंपनी का, उसका फिलहाल सीटीसी लगभग 15 से 20 लाख, ऐसे आई थिंक डिप्टी मैनेजर है या मैनेजर है, 15 से 20 लाख का उसका सीटीसी बन चुका है अब तक। Mechanical का बंदा है, उसने डिप्लोमा करा, बीटेक करा, सिंपल कॉलेज से पढ़े, जीरो से स्टार्ट करें, उसने स्टार्टिंग करता 9000 या 8000 पर मंथ से। तो क्या मिस्टेक इन्होंने करा, सेम मिस्टेक उसने नहीं करा जो बड़े आप 15-20 लाख कमा रहे हैं Mechanical का बंदा, उसके भी एक्सपीरियंस 10 साल के आसपास है, मेरे इतना ही है, बिकॉज हम साथ में थे ना, इसलिए मेरे को पता है। <clears throat> देखो मिस्टेक नंबर 1, एक कंपनी ज़्यादा टिकना नहीं है टाइम तक, कंपनी चेंज करते रहना है और उसमें हाइक मिलता है, सैलरी बढ़ता है, सिंपल सी बात। दोनों फील्ड में सैलरी बढ़ता है, लेकिन सैलरी कितना बढ़ता है डिपेंड करता है कौन से कंपनी में जा रहे हो। स्टार्टिंग के 2 साल अगर चेंज करो, देखो स्टार्टिंग में बोलता हूँ एक कंपनी में जाओ, मिनिमम 1 ईयर काम करो, 1 से 2 साल, बिकॉज नेक्स्ट कंपनी आपका स्टेबिलिटी भी देखती है इन जनरल, बट अगर एक्सेप्शनल हो कुछ नहीं देखता कोई भी। तो 1 साल 2 साल बिताओ, उसके बाद 2 साल हद मार के उसे चेंज करो, फिर वहाँ पर 2-3 साल जितना फर्स्ट कंपनी बिताया उससे थोड़ा ज़्यादा बिताओ, 1-2 साल ज़्यादा, 1 साल बिताया वहाँ 2 साल बिताओ, 2 साल बिताओ वहाँ 3 साल बिताओ, फिर चेंज मारो।
और चेंज करने से पहले अपने आप को बहुत अपग्रेड कर लो, अपने आप को साउंड कर लो कि आपके अंदर कमियां ना हो। फिर क्या होगा, आप ऐसे सर्विस कंपनी बोलते हैं आपका आईटी फील्ड में, हम Mechanical में, Electrical में क्या बोलते हैं, वेंडर कंपनीज या सिविल में। वेंडर कंपनी से आप डायरेक्टली प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में पहुंच जाओगे। जैसे आप डायरेक्टली प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में पहुंच जाओगे, आपका मौज हो गया दोस्त मेरे, आपका सैलरी बढ़ जाएगा, काम लगभग वही रहेगा। ये मिस्टेक ये दोनों बंदों ने करा है, और जो बंदों ने ये मिस्टेक नहीं करा, जो प्रोसेस आपको बताया उनको फॉलो करा है, वो ज़्यादा सैलरी कमा रहे हैं। देखो पैसा सबको चाहिए, अगर आपका इंटरेस्ट और पैसा दोनों मिल जाए तो मज़ा आ जाएगा ना। तो आपको बता दिया हर चीज़ मैंने जो मेरे को मिला था। कुछ और चीज़ें बताऊंगा, Mechanical का बेस्ट डिपार्टमेंट, Mechanical का वर्किंग टाइम क्या होता है इन जनरल, कैसे काम करते हैं, Mechanical का लाइफ कैसा होता है, उसके बाद आपका आईटी फील्ड का लाइफ क्या है, सब कुछ बताऊंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर सब्सक्राइब करो। God bless you all, bye bye.